नमस्कार दोस्तों हेदराबाद के राजिव गांदी स्टेडियम में मुंबई इंडियंस और सन्नाइज हेदराबाद का रोमांचक मुकाबला हुआ जिसमें मुंबई इंडियंस के बल्लेवाद रोई सर्मा, इसान किसन और सूरे कुमाई आदव पांच ओवर के अंदर ही तीनों जल्द ही आउट हो गए लेकिन इसके बाद क्रीच पर आए तिलक वरमा ने विस्पोटक बल्लेवाजी करते हुए केमरन ग्रीन के साथ मुंबई की पारी को बड़ी बखूबी से समाला जिसमें केमरन ग्रीन और तिलक वरमा के बीच 70 रन की दमागेदार पार्टरसीप बनाई तिलक वरमा ने हैदराबाद के सभी बोल्रों की बुरी तरेक उटाई करते हुए 65 बोलों पर 115 रनों की सांधार पारी खेली तिलक वरमा ने अपनी सांधार पारी में दस चोके और इतने ही 10 चक्क्य लगाए यही नहीं तिलक वर्मा ने भुमनेश्वर कुमार के एक ओवर में लगातार चार्ट शक्के लगाकर एक एक नया विस्ट रुकोर्ट भी बनाया जिसको देखकर सभी क्रिकेट प्रेमी काफी हैरान रहे गए तिलक वर्मा और केमरन ग्रीन की सांद्रा बल्लेवाजी की बदलत मुम्मे इंडियंस ने बीस पोर में पांच विकेट कोकर एक सो ब्यानवे रन का सम्मान जनक स्कोर बनाया दोस्तों तिलक वर्मा की इस विस्पोर्टेक बल्लेवाजी के लिए इस वीडियो को लाइक और कर दो